अस्सलाम वालेकुम, welcome to Neha's kitchen. आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिल्कुल ऑथेंटिक shami kabab की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही आसानी से बन जाता है। जो real shami kabab रेशे वाले होते हैं, ये उसकी रेसिपी है। आप इसको घर पर ज़रूर ट्राई करें। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें shami kabab मसाला बनाना है। हम लेंगे एक तेज पत्ता, आधा टीस्पून काली मिर्च, छः से सात लौंग, एक टेबलस्पून धनिया लेंगे, एक टीस्पून shahi jeera लेंगे, चार कश्मीरी लाल मिर्च हमें लेना है, चार से पाँच ले सकते हैं आप, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, एक टुकड़ा javitri का और एक badi elaichi। तो इन सारी चीज़ों को हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है और इसका दरदरा सा हमें पाउडर बना लेना है। तो एक पैन लेंगे और इसमें हम सारे खड़े मसाले जो है वो डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर हमें बस कुछ मिनट्स के लिए ड्राई रोस्ट कर लेना है। इसमें तेल घी नहीं डालना है, हल्का सा इसे सेक लेना है। जब इसमें खुशबू आने लगेगी तो इसे ग्राइंडर जार में डाल देना है और इस तरीके से उसका एक दरदरा सा पाउडर बना लेना है। बिल्कुल बारीक नहीं करना है, इस तरीके से दरदरा करना है। अब हम लेंगे एक कुकर, इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल। अब इसमें हम मटन डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो यानी 500 ग्राम मटन लिया है। यहाँ पर हमने कीमा नहीं यूज़ किया है क्योंकि अगर हम कीमा डालेंगे तो kabab जो है वो रेशे वाले नहीं बनेंगे, इसलिए हमने मटन के पीसेस लिया है, बोनलेस पीसेस लिया है। इसमें डाल देंगे वन एंड हाफ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी प्याज को इस तरीके से रफली स्लाइस करके ऐड कर दिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे मसाला। तो जो shami kabab मसाला हमने अभी तैयार करके रखा था सारा के सारा वो ऐड कर देना है और डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, वन फोर्थ टी स्पून haldi powder और वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, आपको तीखा चाहिए तो आप और डाल दें। और यहाँ पर मैंने 200 ग्राम चने की दाल डाला है। चने की दाल को अच्छी तरीके से धोकर मैंने एक से दो घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था, तो वो ऐड कर देना है। और अब इन सारी चीज़ों को हमें भून लेना है अच्छे से। तो इन सारे मसालों को गोश्त के साथ अच्छे से भून लेना है। तो दो से तीन मिनट के लिए हमने अच्छे से भून लिया है हाई फ्लेम पर इन सारी चीज़ों को। आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स भी हो चुका है, भुन भी चुका है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे ताकि गोश्त अच्छे से गल जाए। तो यहाँ पर इतना पानी डालना है कि गोश्त और चने की दाल के लेवल से थोड़ा सा कम रहे, तो इतना पानी हमें ऐड करना है, इससे ज़्यादा नहीं ऐड करना है। और अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और चार से पाँच सीटी ले लेंगे, या जब तक जो मटन है वो अच्छे से गल ना जाए। बिल्कुल पूरी तरीके से हमें कुक कर लेना है, ओवर कुक कर लेना है इसे, क्योंकि हमें मटन बिल्कुल अच्छा सा पका हुआ चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चने की दाल भी बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है और मटन भी बिल्कुल अच्छे से गल चुका है, एक तरीके का ओवर कुक हो चुका है।
अब इस तरीके से घुटनी से हमने इन सारी चीज़ों को घोटना है ताकि जो मटन के रेशे हैं वो अच्छे से निकल आए। इसे हमें ग्राइंडर जार में नहीं डालना है क्योंकि ऐसा करने से हमें रेशेदार kabab नहीं मिलेंगे। तो इस तरीके से हमें घोटते रहना है और साथ-साथ हमें गैस की फ्लेम ऑन रखते हुए इसे भून भी लेना है ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है, गीला है, वो सूख जाए। तो आप देख सकते हैं अच्छे से भुन भी चुका है और हमारे जो रेशे हैं वो भी निकल आए हैं। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, ये गीला भी नहीं हुआ है क्योंकि हमने कंटिन्यूसली इसे चला चला कर इसे भून भी लिया है। तो सारा जो मॉइस्चर है वो उड़ चुका है। इसमें हम डाल देंगे फ्रेश हरे धनिया के पत्ते। मुट्ठी भर हरे धनिया हमने चॉप करके ऐड कर दिया है। साथ ही डाल देंगे एक अंडा। अंडा डालने से हमारा जो kabab है वो अच्छे से बाइंड हो जाएगा और फ्राई करते टाइम टूटेगा नहीं। तो जैसे ही हमने जो kabab का मिक्सचर बनाया था, हमने कुकर से निकाल कर इसे थाली में रख कर, प्लेट में रख कर इसे ठंडा होने दिया था, तो ये गीला नहीं हो पाता है। थोड़ा ठंडा हो जाता है तो थोड़ा ड्राई और हो जाता है और बन-, kabab बनाने में आसानी हो जाती है। तो इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, कंबाइन कर लेना है। और अब एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और जैसे नॉर्मल हम kabab बनाते हैं उस तरीके के गोल गोल हम kabab बना लेंगे। तो इस तरीके के हमने kabab का अच्छा सा एक शेप दे दिया है और अभी इसमें इसे हमें फ्राई कर लेना है। हम डीप फ्राई नहीं करेंगे। shami kabab जो है वो शैलो फ्राई करते हैं। तो एक पैन या तवा ले लेंगे, इसमें थोड़ा सा हम तेल डाल देंगे और इसे हमें शैलो फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अंदर का जो मिक्सचर है हमारा वो ऑलरेडी पक चुका है, पका हुआ है। तो एक तरफ से अच्छे से इसे फ्राई होने देंगे जब तक एक अच्छा सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त कलर आया है इसका और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो एक तरफ से फ्राई होने के बाद हम इसे ध्यान से पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई होने देंगे। आप देख सकते हैं हमारे जो shami kabab है वो ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल टेस्टी दिख रहे हैं। इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। थोड़ा सा नींबू डालकर हम इसे खाएंगे, बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल टेस्टी दिख रहा है। इसे हम तोड़ के दिखाएंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रेशेदार kabab बने हैं। अगर हम कीमा यूज़ करते तो इस तरीके के kabab नहीं बन पाते। ये बिल्कुल real shami kabab की recipe है। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें आपको मेरी kabab की recipe कैसी लगी। मेरी recipe अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।